नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel mind exam में। जी हां दोस्तों, Dsssb Fire Operator भर्ती 2019 का रिजल्ट है वो डीएसएसबी की तरफ से ऑफिशियली चार से पाँच दिन पहले ही जारी किया जा चुका है, परंतु अभी भी दोस्तों अभ्यर्थी रिजल्ट को लेकर परेशान हैं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अभ्यर्थी अभी भी अपना रिजल्ट है दोस्तों देख नहीं पा रहे हैं। अट्ठारह हज़ार अभ्यर्थियों ने दोस्तों EXAM दिया है, परंतु पास दोस्तों तैंतीस सौ सड़सठ अभ्यर्थियों को किया गया है। जो अभ्यर्थी पास नहीं हुए हैं, साथ ही कुछ अभ्यर्थी पास है, उनका भी रिजल्ट अभी डीएसएसबी शो नहीं कर रहा है। दोस्तों स्टार्टिंग में दो से तीन दिन आपका साइड बिजी होने की वजह से अभ्यर्थी रिजल्ट नहीं देख पा रहे थे। बीच में एक दिन आपका रिजल्ट है वो लगभग अभ्यर्थियों ने देखा भी था और रिमार्क में कुछ शो नहीं किया था, परंतु अब दोस्तों एक बार फिर से बड़ी दिक्कत है वो कल से और परसों शाम से आ रही है कि अभ्यर्थी अपना रिजल्ट है वो नहीं देख पा रहे हैं। उनके रिजल्ट में दोस्तों एक डॉट आपका दिखाई दे रहा है, यानी रिजल्ट आप में उसमें फेल है या पास है ऐसा कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है। कितने उनके नंबर हैं वो भी दोस्तों डीएसएसबी की तरफ से आपका डैशबोर्ड पर दिखाई नहीं दे रहे हैं। तो दोस्तों इसका क्या रीजन है, क्या वो अभ्यर्थी फेल हैं या पास है, इसको लेकर हमने दोस्तों डीएसएसबी से आपके संपर्क साधने की कोशिश की, उनसे आपका यहाँ बात करने की कोशिश की, उनका क्या कहना था वो भी इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं। भाई दोस्तों कई अभ्यर्थियों के बीच में ये कंफ्यूजन है कि वो यहाँ जो driving test होने वाला है उसके लिए पास हुए हैं या फेल हुए हैं, उनको लेकर भी दोस्तों डाउट है, हम आपको क्लियर इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ ही क्या इसी जो आपकी अभी Cut off गई है इसके बाद में क्या एक और आपकी Cut off जाने वाली है तो उसके बारे में हम आपको जानकारी देने वाले हैं। या दोस्तों आपके जो भी अभी 100 नंबर का आपका फिजिकल हुआ है, इसके साथ ही 200 नंबर का आपका यहाँ रिटर्न हुआ है और 100 नंबर का दोस्तों आपका यहाँ जो भी driving test होने वाला है, क्या आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट है वो 300 में से बनेगी या 400 में से बनेगी, इसको लेकर भी अभ्यर्थी दोस्तों परेशान है। इससे पहले दोस्तों डीएसएसबी में जो भर्ती आई थी उसमें कितने कैंडिडेट को क्वालिफाई है वो ड्राइवर में किया गया था, उसके बारे में दोस्तों इस वीडियो में हम आपको डिस्कस करने वाले हैं। इसके साथ ही जो दोस्तों ड्राइविंग लाइसेंस है उसको लेकर भी अभ्यर्थी परेशान है, क्या जो आपकी Dsssb Fire Operator भर्ती 2019 की लास्ट डेट थी उससे पहले का लाइसेंस चाहिए दोस्तों, अभी भी अगर आप लाइसेंस बना लेते हैं तो क्या आपका लाइसेंस चल जाएगा, उसके बारे में भी ऑफिशियल इंफॉर्मेशन इस वीडियो में देंगे। यानी दोस्तों कुल मिला के कहें तो एक एक जानकारी दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आ चुके हैं। यानी दोस्तों इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद में कोई भी आपके डाउट नहीं रहने वाला है, तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगी दोस्तों इस वीडियो को कंप्लीट और अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको दोस्तों एक एक चीजें हैं वो सारी और कंप्लीट समझ में आ सकें। साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि लगातार दोस्तों हम आप तक नए रिक्रूटमेंट नए नोटिस संबंधी जानकारी सबसे पहले पहुंचाते हैं। वही दोस्तों आप कमेंट करके जरूर बताएँ कि आपके कौन सी कैटेगरी से कितने नंबर आ रहे हैं और स्पेशली दोस्तों जो ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थी हैं वो जरूर बताएँ कि उसके उनके कितने नंबर हैं और वो कितने नंबर पर क्वालिफाई हुए हैं। क्योंकि दोस्तों अगर बात करें तो नोटिस में ऐसी चीज़ें मेंशन नहीं थी कि ईडब्ल्यूएस वाले आपके कितने नंबर पर पास हो रहे हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप कमेंट करके जरूर बताएं और कोशिश यही कीजिए कि आप सभी अभ्यर्थी कमेंट करें ताकि दोस्तों एक दूसरे को आपको नंबर देखने को मिलेंगे। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम सभी का एवरेज निकाल के आपको बता भी देंगे कि आपके सभी के कौन सी कैटेगरी से कितने नंबर आ रहे हैं, तो फिजिकल में साथ ही आपके रिटर्न में कितने नंबर आ रहे हैं, कौन सी कैटेगरी से आ रहे हैं, आप प्लीज़ प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं रिजल्ट को ही लेकर, क्योंकि दोस्तों अभ्यर्थी सबसे ज़्यादा रिजल्ट को लेकर परेशान है, वो अपना रिजल्ट नहीं देख पा रहे हैं। पहले अभ्यर्थी आपकी वेबसाइट बिजी आपकी बिजी थी उसकी वजह से नहीं देख पा रहे थे। अब दोस्तों आपकी वेबसाइट तो खुल रही है, उनका रिजल्ट भी खुल रहा है, परंतु हम आपको एक रिजल्ट दिखा देते हैं वैसा उनके शो हो रहा है। तो दोस्तों लगातार अभ्यर्थियों के आपके मैसेज आते थे, इसलिए हमने भी कई अभ्यर्थियों का आपका रिजल्ट चेक किया था। और दोस्तों अभ्यर्थियों की हम बात करें तो दोस्तों इनके रिजल्ट में ऐसा एक डॉट आपका शो कर रहा है, यानी दोस्तों रिजल्ट में कुछ भी आपका शो नहीं कर रहा है। पहले दोस्तों उनका रिजल्ट है वो शो कर रहा था, यानी उनके दोस्तों में से कितने नंबर आ रहे हैं, पचास आ रहे हैं, साठ आ रहे हैं या सत्तर आ रहे हैं, कितने भी नंबर आ रहे हैं उनके नंबर शो किए जा रहे थे। रिमार्क में कुछ भी नहीं लिखा गया था, परंतु अब दोस्तों उनके रिजल्ट में भी कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। और दोस्तों उनका जो भी यहाँ फिजिकल का रिजल्ट है वो शो हो रहा है, परंतु यहाँ रिटर्न का एग्जामिनेशन का रिजल्ट शो नहीं हो रहा है। इसको लेकर हम दोस्तों डीएसएसबी को लगातार कॉल किए, कई बार आपके कॉल अटेंड नहीं, उसके बाद में कई हमारे जानकार हैं उनसे हमने संपर्क साधने की कोशिश की कि आखिर ये दिक्कत क्यों आ रही है। तो उनका ये क्लियरली कहना था कि दोस्तों जो अभ्यर्थी फेल हो चुके हैं, जी हाँ दोस्तों जो अभ्यर्थी फेल हो चुके हैं उनका ये रिजल्ट में प्रॉब्लम हो रही है। और दोस्तों कुछ अभ्यर्थी इसमें ऐसे भी हैं जो क्वालिफाई हो चुके हैं, उनका भी रिजल्ट इसमें शो नहीं हो रहा है। यानी कुल मिला के कहें तो दोस्तों डीएसएसबी के आपके जो भी वेबसाइट है या उनके रिजल्ट में है उनकी आपकी ये खामी है, जो खामी आपके अगले दो से तीन दिनों में आपकी दूर कर ली जाएगी। यानी दोस्तों अगले दो से तीन दिनों में आप अपना रिजल्ट है वो इजीली देख पाएंगे। जो अभ्यर्थी फेल हैं उनके रिमार्क में आपका डिस्क्वालीफाइड लिखा जाएगा। जी हाँ दोस्तों उनके रिजल्ट में आपका डिस्क्वालीफाइड लिखा जाएगा। और दोस्तों जो अभ्यर्थी पास हैं उनके अगले स्टेज के लिए आप शॉर्ट लिस्टेड हो चुके हैं उनका ये लिखा जाएगा। और दोस्तों जो अभ्यर्थी पास हो चुके हैं उनके मैक्सिमम अभ्यर्थियों के लगभग हम बात करें तो नब्बे फीसदी अभ्यर्थियों का यहाँ कहना कि सर हमारे जो रिजल्ट है वो शो कर रहा है और हमारे रिजल्ट में ये लिखा साफ साफ आ रहा है कि आप अगले स्टेज के लिए शॉर्ट लिस्टेड हो चुके हैं। यानी कुल मिला के कहें कि जिन अभ्यर्थियों का दोस्तों यहाँ साफ साफ लिखा आ रहा है कि आप यहाँ शॉर्ट लिस्टेड अगली आपकी एग्जाम के लिए नहीं स्किल टेस्ट और driving test के लिए हो चुके हैं, तो आपसे हमारी एक रिक्वेस्ट जरूर रहेगी, क्योंकि कई अभ्यर्थियों के जो जनरल के हैं उनके अस्सी में से आपके पिचासी नंबर हैं, क्योंकि अस्सी आपकी मिनिमम जो Cut off गई है पिचासी नंबर है, फिजिकल में उनके पचास साठ नंबर हैं, तो वो इस चीज़ से डर रहे हैं कि हम कहीं आपकी driving test की तैयारी करें या नहीं करें, क्योंकि हमारे तो नंबर कम है। तो हम आपको बता दें अगर आप किसी भी कैटेगरी से हैं, चाहे एस सी एस टी से हैं या ओबीसी से हैं, ई डब्ल्यू एस से हैं या जनरल से हैं, तो आप अच्छे से driving test की तैयारी जरूर कीजिएगा।
क्योंकि दोस्तों अगर बात करें तो तैंतीस सौ सड़सठ कैंडिडेट को क्वालिफाई किया गया है। इसमें से आपके लगभग बात करें तो 500 से 400 से 500 कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके पास दोस्तों उस डेट का लाइसेंस नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनके पास उस डेट से बाद का लाइसेंस बना हुआ है जो डेट डीएसएसबी ने ऑफिशियली नोटिफिकेशन में बता रखी है। तो यहाँ सीधे तौर पर कहें तो आपका कंपटीशन एक अब जो सीट है उसमें चार बच्चों का रहने वाला है और एस सी एस टी के अभ्यर्थी काफ़ी ज़्यादा हैं क्योंकि एस सी में आपकी सीट भी ज़्यादा है। तो यहाँ जनरल के अभ्यर्थी के साथ ही अगर बात करें तो बाकी कैटेगरी में आपको अच्छा खासा यहाँ आपको यहाँ ड्राइविंग टेस्ट अगर क्वालिफाई कर लेते हैं, उसमें आपके अच्छे मार्क्स आ जाते हैं तो आप है डायरेक्टली DSSB fire operator में क्वालिफाई हो सकते हैं। उसमें भी ऐसा नहीं होगा, उसमें भी मार्किंग सिस्टम होगा। तो अगर आपके तैंतीस फीसदी या उससे ज़्यादा मार्क्स आ जाते हैं तो आप फाइनल मेरिट लिस्ट में शामिल जरूर होइएगा। तो दोस्तों ऐसा डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है कि मेरे इतने नंबर है मैं तैयारी करूँ या नहीं करूँ। तो आपको कितने भी नंबर है अगर आप क्वालिफाई हुए हैं तो आपको अच्छे से रिटर्न सॉरी आपकी ड्राइविंग टेस्ट की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि ड्राइविंग टेस्ट भी एक चौथा हिस्सा है। यानी अगर बात करें तो सौ नंबर का रहने वाला है, उसमें अच्छा स्कोर कर सकते हैं तो आप जरूर कीजिएगा और आज से ही आप ड्राइविंग टेस्ट की तैयारी में जुड़ जाइए, क्योंकि अगस्त के लास्ट तक या सितंबर में दोस्तों आपका हंड्रेड और टेन परसेंट है वो होने के पूरे पूरे चांसेस है आपके ड्राइविंग टेस्ट के। अब दोस्तों अगर बात करें तो आपके 2000 आपकी यह भर्ती आई थी 14-15 के लगभग DSSB fire operator की, उसमें 1100 अभ्यर्थी को दोस्तों क्वालिफाई किया गया था और लगभग उसमें 200 से 250 आपकी सीट थी। मेरे पास कंफर्म इन्फॉर्मेशन नहीं है, वैसे ये कंफर्म इन्फॉर्मेशन है कि आपके 1100 अभ्यर्थी को दोस्तों पास किया गया था और दोस्तों इसमें लगभग 200 से 250 आपकी यहाँ सीट थी। परंतु अगर बात करें तो उसमें भी काफ़ी कम अभ्यर्थी क्वालिफाई किए गए थे, परंतु वो बात दोस्तों आज से है लगभग पाँच से छः साल पहले की है, तो अब काफ़ी चेंजेज भी हो चुके हैं। तो आपको उस चीज़ पर ध्यान नहीं देना है कि उस टाइम Cut off कितनी गई थी, अब उससे अभी आसपास जाएगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आपकी सारी चीज़ें चेंज हो चुकी है, तो आपको अभी की जो करंट सिचुएशन है उस पर फोकस करना है और सौ में से सौ में से आपको अच्छे से अच्छे मार्क्स लाने की कोशिश करनी है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं आपकी ड्राइविंग लाइसेंस को लेकर। तो दोस्तों जो आपको लाइसेंस चाहिए होगा वो दोस्तों जो आपकी लास्ट डेट थी फॉर्म भरने की उससे पहले का बना होना चाहिए, कि दोस्तों सभी जो रिक्रूटमेंट होते हैं उसमें यही रूल होते हैं। बाकी दोस्तों डीएसएसबी का आपका रिप्लाई का वेट करना चाहिए, हमने लगातार पूछने की कोशिश की है, उसका दोस्तों जो भी रिप्लाई है हम आपको जल्द ही बताने वाले हैं। इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं कि जो आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी वो कब बनेगी, कितने नंबर से बनने वाली है, इसको लेकर भी अभ्यर्थी डाउट में है तो हम आपको बता देते हैं कि दोस्तों यहाँ फाइनल मेरिट लिस्ट को लेकर भी एक पॉइंट लिखा हुआ है, the merit list shall be prepared based on the total percentage of the marks obtained by the candidate in the three आपकी criteria set forth of the selection. जी हाँ दोस्तों, जो भी आपका फिजिकल टेस्ट हुआ है, इसके बाद दोस्तों आपका ड्राइविंग टेस्ट हुआ है और रिटन टेस्ट हुआ है। दोस्तों कुल मिलाकर आपको 400 में से ही आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनने वाली है। इसमें से आपके कितने नंबर आते हैं उसके बाद ही दोस्तों आपका ये डिसाइड किया जाएगा कि आप उन 700 पोस्ट में से आते हैं या नहीं आते हैं। इसमें आपका नॉर्मल मेडिकल भी होता है, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा, तो वो चीज़ें आपकी बाद में होने वाली है। पहले आपका ड्राइविंग टेस्ट होगा, उसकी आपको प्रिपरेशन करनी चाहिए। तो दोस्तों ये थी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। इसके अलावा दोस्तों अगर आपकी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों जल्द ही हम आपके लिए नई इन्फॉर्मेशन साथ ही ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन लेकर फिर हाजिर होंगे कि कब तक आपका ड्राइविंग टेस्ट हो सकता है। और दोस्तों ड्राइविंग टेस्ट आपका दिल्ली में ही होगा और दोस्तों ये आपकी कोई अथॉरिटी में होने वाला है जिसके लिए अभी कंफर्मेशन हम आपको नहीं दे रहे हैं। वैसे दोस्तों ये बताया जा रहा है कि जो गाजियाबाद की लोनी में आपकी अथॉरिटी है उसमें आपका यहाँ ड्राइविंग टेस्ट आपसे करवाया जाएगा। आप कहीं भी तैयारी कर सकते हैं, परंतु उसके साथ दोस्तों आप ये भी थ्योरेटिकल क्वेश्चन की भी तैयारी है वो जरूर कीजिएगा, ताकि दोस्तों कोई भी अगर आपसे थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी ड्राइविंग टेस्ट के दौरान पूछा जाता है तो उसमें आप अच्छा आंसर दे सकें, अच्छा आप रिप्लाई रिप्लाई दे सकें और आपके सौ में से अच्छे खासे नंबर आ सकें। तो दोस्तों जल्दी से जल्दी अपनी ड्राइविंग टेस्ट की तैयारी में आप जुड़ जाइए। और दोस्तों कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों हमने हमारे जो भी आपका ग्रुप है जिसमें सभी विद्यार्थी जुड़े हुए हैं उसका भी लिंक दे दिया है जिससे आप जुड़ सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।